अज़ विजया दस्मी यानि दशहरे का पर्व है इस पावन अवसर पर आप सभी को धेरों शुपकामनाएं दसरे का ये पर्व असत्य पर सत्य की जीत का पर्व है लेकिन साथ ही ये एक तरह से संकटों पर धेरे की जीत का पर्व भी है आज आप सभी बहुत संयम के साथ जी रहे हैं मर्यादा में रहकर परवत त्योहार मना रहे हैं इसलिए जो लड़ाई हम लड़ रहे हैं उसमें जीत भी सुनिस्सित है पहले दुरगापंडाल में मा के दर्शनों के लिए इतनी भीर जुट जाती थी एक दम मेले जैसा महावन रहता था लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो पाया पहले दशरे पर भी बड़े बड़े मेले लगते थे लेकिन इस बार उनका स्वरूब भी अलग ही है राम लिला का त्योहार भी उसका बहुत बड़ा आकर्शन था लेकिन उसमें भी कुछ न कुछ पाबंदिया लगी है पहले नवरातर पर गुजरात के गरबा की गुंज हर तरफ चाही रहती थी इस बार बड़े बड़े आयोजन सब बंध है अभी आगे और भी कई परव आने वाले है अभी इद है, शरत पुर्णिमा है, भालमी की जैन्ती है फिर धन्तेरस, दिवाली, भाईदूज, छठी महिया की पूजा है गुरु नानक देवजी की जैन्ती है कोरोना के संकट काल में हमें संयम से ही काम लेना है मर्यादा में ही रहना है साथियों, जब हम त्योहार की बात करते हैं, तैयारी करते हैं तो सबसे पहले मन में यही आता है कि बाजार कब जाना है क्या-क्या खरीदारी करनी है खास कर बच्चों में तो इसका विशेष उत्सार रहता है कि इस बार त्योहार पर नया क्या मिलने वाला है त्योहारों की ये उमंग और बाजार की चमक एक दूसरे से जुड़ी हुई है लेकिन इस बार जब आप खरीदारी करने जाएं तो वोकल्फ और लोकल का अपना संकल्प अवश्य याद रखे लोकडाउन में हमने समाज के उन साथ्यों को और करिब से जाना है जिनके बिना हमारा जीवन बहुत ही मुश्किल हो जाता सफाई कर्मचारी, घर में काम करने वाले भाई बहन, लोकल सबजी वाले, दूद वाले, सिकुरिटी गार्ड्स, इन सब का हमारे जीवन में क्या रोल है, हमने अब भली भाति मैसूस किया है कठीन समय में ये आपके साथ थे, हम सब के साथ थे, अब अपने परवों में, अपनी खुशियों में भी हमें इनको साथ रखना है, मेरा आग्रह है, जैसे भी संबव हो, इन्हें अपनी खुशियों में जरूर शामिल करिए, परिवार के सदस्य की तरह करिए, फिर आप आपकी खुशियां कितनी बढ़ जाती है, साथियों हमें अपने उन जाबाद सैनिकों को भी आद रखना है, जो इन त्योहारों में भी सीमाओं पर डटे हैं, भारत माता की सेवा और सुरक्षा कर रहे हैं, हमें उनको याद करके ही अपने त्योहार मनाने हैं, हमें घर में एक दिया भारत माता के इन वीर बेटे बेटियों के सम्मान में भी जलाना है, मैं अपने वीर जवानों से भी कहना चाहता हूँ, कि आप बले ही सिमापर है, लेकिन पुरा देश आपके साथ है, आपके लिए कामना कर रहा है, मैं उन परिवारों के त्याग को भी नमन करता हूँ, जिनके बेटे बेटियां आज सरहत पर है, हर वो व्यक्ति जो देश से जुड़ी किसने किसी जिम्मेदारी की वजह से अपने घर पर नहीं है, अपने परिवार से दूर है, मैं रदय से उसका आभार प्रगर करता हूँ, मेरे प्यारे देश वासियों, आज जब हम लोकल के लिए वोकल हो रहे हैं, तो दुनिया भी हमारे लोकल प्रोडक्स की फैन हो रही है, हमारे कई लोकल प्रोडक्स में ग्लोबल होने की बहुत बड़ी शक्ति है, जैसे एक उधारन है खादी का, लंबे समय तक खादी सादगी की पहचान रही है, लेकिन हमारी खाद आज एको friendly fabric के रूप में जानी जा रही है, स्वास्त के दर्स्ति से ये body friendly fabric है, all weather fabric है, और आज खादी fashion statement तो बनी ही रही है, खादी की popularity तो बढ़ी रही है, साथ ही दुनिया में कई जगह खादी बनाई भी जा रही है मेक्सिको में एक जगह है ओहाका इस इलाके में कई गाव ऐसे हैं जहां स्थानिय ग्रामीन खादी बुनने का काम करते हैं आज यहां की खादी ओहाका खादी के नाम से प्रसित हो चुकी है ओहाका में खादी कैसे पहुँची ये भी कम इंट्रेस्टिंग नहीं है दरसल मेक्सिको के एक युवां मार्क ब्राउन ने एक बार महत्मा गांधी पर एक फिल्म देखी ब्राउन ये फिल्म देखकर बापु से इतना प्रभावित हुए कि वो भारत में बापु के आश्रम आये और बापु के भारे में और गहराई से जाना समझा तब ब्राउन को एहसास हुआ कि खादी के बले कपड़ा ही नहीं है बलकि ये तो एक पूरी जीवन पद्धती है इससे किस तरह से ग्रामीन अर्थेववस्ता और आत्म निर्भरता का दर्शन जुड़ा है ब्राउन इससे बहुत प्रभावित हुए यही से ब्राउन ने ठाना कि वो मेक्सिको में जाकर खादी का काम शुरू करेंगे उन्होंने मेक्सिको के ओहाका में ग्रामीनों को खादी का काम सिखाया उन्हें प्रसिक्षित किया और आज ओहाका खादी एक ब्रांड बन गया है इस प्रोजेक्ट की वेबसाइट पर लिखा है The Symbol of Dharma in Motion इस वेबसाइट में मार्क ब्राउन का बहुती दिल्चस्प इंटर्वी भी मिलेगा वे बताते हैं कि शुरू में लोग खादी को लेकर संदे में थे पर अखिरकार इसमें लोगों की दिल्चस्प बढ़ी और इसका बाजार तयार हो गया ये कहते हैं ये रामराज्य से जुड़ी बाते हैं जब आप लोगों की जरुतों को पूरा करते हैं तो फिर लोग भी आप से जुड़ने चले आते हैं साथियों दिल्ली के कानट प्लेस के खादी श्टोर में इस बार गांधी जन्ती पर एक ही दिन में एक करोड रुपिय से जादा की खरीदारी हुई इसी तरह कोरोना के इस समय में खादी के मास्क भी बहुत पॉपिलर हो रहे हैं देश भर में कई जगह सेल्फ हेल्फ गुरुप और दूसरी समस्ताएं खादी के मास्क बना रहे हैं यूपि में बारा बंकी में एक महला है सुमन देवी जी सुमन जी ने सेल्फ हेल्फ ग्रूप की अपनी साथी महिलाओं के साथ मिलकर खादी मास बनाना शुरू किया दीरे दीरे उनके साथ अन्य महिलाएं भी जूडती चली गई अब वे सभी मिलकर हजारों खादी मास बना रही है हमारे लोकल प्रोडक्स की खुबी है कि उनके साथ अक्सर एक पूरा दर्शन जुड़ा होता है मेरे पैरे देशवासियो जब हमें अपनी चीजों पर गर्व होता है तो दुनिया में भी उनके प्रती जिग्या सब बढ़ती है जैसे हमारे आध्यात्म ने, योग ने, आयुरुवेद ने पूरी दुनिया को आकर्शित किया है हमारे कई खेल भी दुनिया को आकर्शित कर रहे हैं आजकल हमारा मलखम भी अनेकों देशों में प्रचलीत हो रहा है अमेरिका में चिनमय पाटनकर और पग्या पाटनकर ने जब अपने घर से ही मल्खम सिखाना शुरू किया था तो उन्हें भी अंदाज नहीं था कि इसे इतनी सफलता मिलेगी अमेरिका में आज कई स्थानों पर मल्खम ट्रेनिंग सेंटर चल रहे हैं बड़ी संख्या में अमेरिका के युवा इससे जुट रहे हैं मल्खम सीख रहे हैं आज जर्मनी हो पोलेंड हो मलोशिया हो ऐसे करीब 20 अन्य देशों में भी मल्खम खूब पॉपिलर हो रहा है अब तो इसकी वर्ल्ड चेंपियंशिप भी शुरू की गई है जिसमें कई देशों के प्रतिभागी हिस्सा लेते हैं भारत में तो प्राचीन कार्ट से कई ऐसे खेल रहे हैं जो हमारे भीतर एक असाधरन विकास करते हैं हमारे माइंड बोडी बैलेंस को एक नए आयाम पर ले जाते हैं लेकिन संभव तह नई पीडी के हमारे युवा साथी मल्खम से उतना परिचित न हो आप इसे इंटरनेट पर जरूर सर्च करिए और देखिए साथियों हमारे देश में कितनी ही मार्शल आर्ट्स हैं मैं चाहूंगा कि हमारी वा साथी इनके बारे में भी जाने इने सिखे और समय के हिसाब से इनोवेट भी करें जब जीवन में बड़ी चुनवतिया नहीं होती है तो व्यक्तित्व का सर्वस्रेष्ट भी बाहर निकल कर नहीं आता है इसलिए अपने आपको हमेशा चैलेंज करते रहिए मेरे प्यारे देश्वासियों कहा जाता है लर्निंग इस ग्रोइंग आज मन की बात में मैं आपका परिचाए एक ऐसे व्यक्ति से कराऊंगा जिसमें एक अनोखा जुनून है यह जुनून है दुसरों के साथ रीडिंग और लर्निंग की खुश्यों को बातने का यह है पो तुकुडी को पल सिटी यानि मोत्यों के शहर के रुप में भी जाना जाता है यह कभी पांडियन सामराज्य का एक महत्वपुन केंद्र था यहां रनने वाले मेरे दोस्त पोन मार्यपन हैर कटिंग के पेसे से जुड़े हैं और एक सेलून चलाते हैं बर छोटा सा सेलून है उन्होंने एक अनोखा और प्रेणादाई काम किया है अपने सेलून के एक हिस्से को ही पुस्तकाले बना दिया है यदी वक्ती सेलून में अपनी बारी का इंतजार करने के दोरान वहां कुछ पढ़ता है और जो पढ़ा है उसके बारे में थोड़ा लिदता है तो पोन म मरियपंजी उस ग्राहक को डिसकाउंट देते हैं है नमेजेदार आईए तुतुकुडी चलते हैं ओन मरियपंजी से बात करते हैं ओन मारियपंजी वणकम नल्ला इरिक्केंगड़ा ना येट्टाव ववववपोताम पड़्चितुकरें मेर कोंड़े एंग कुटुम्प सुल्लिलन कारमा पड़िक्कें मुडियले एनक्कु पड़िच्चावंगल पाकम पोद एनक्कुल्ल वर्त्तम इरकों नामन वर नू मैं आटवीक अक्षा तक पड़ा हूं उसके आगे मेरी पारिवारिक परिस्तितियों के कारण मैं अपनी पड़ाई को आगे बढ़ा न सका जब मैं पड़े लेके आदमियों को देखता हूं तब मेरे मन में एक कमी महसूस हो रही थी इसलिए मेरे मन में ये आया कि हम क्योंने एक पुस्तकाले स्तापित करें और उसे बहुत से लोबों को ये लाब होगा येही मेरे लिए एक प्रेरना बनी उंगलक्के एंद पुत्तुहं पिडिकों? एनक्के तिरकुरल रुम पिडिकियों? मुझे तिरकुरल बहुत पिरिया है ओ! उंगके एट्टू पेशीयदरी एनक्क रोंबा मिगल्ची नलवाड़्तुकल्ड येनक्कों मानबि मुग प्रदमर्याइटा पेसरदु रुम्ब मैं अभी माननीय प्रदानमंत्री जी से बात करते हुए अतिप्रसंदता महसूस कर रहा हूँ अगें नलवाड़ तुकल्ड नंडरिंगे ये या धनिवाद प्रदानमंत्री जी थैंक्यों हमने अभी ओन मार्याप पन जी से बात की देखिए कैसे वो लोगों के बालों को परइन को सवारते ही हैं उन्हें अपना जीमन सवारने का भी अवसर देते हैं। फिरु कुरल की लोग पुरियता के बारे में सुनकर बहुत अच्छा नगा। एक आगर मौका मिले तो जरूर पढ़ना चाहिए। जीवन के लिए वो एक प्रकार से मार्गदर्शक है। साथियों लेकिन आपको यह जानकर खुशी होगी कि पूरे भारत में अनेक लोग हैं जिने ज्ञान के प्रसार से अपार खुशी मिलती है। यह वो लोग हैं जो हमेशा इस बात के लिए तकपर रहते हैं कि हर कोई पढ़ने के लिए प्रेरीत हो। अगस्त में अरुनाचल पदेश के निर्जूली के रायो विलेज में एक सेल्फ हेल्फ लाइबरेरी बनाई गए है। दरसल यहां की मीना गुरुम और दिवान होसाई को जब पता चला गए कि कस्बे में कोई लाइबरेरी नहीं है तो उन्होंने इसकी फंडिंग के लिए हाथ बढ़ाया। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस लाइबरेरी के लिए कोई मेंबर्शिप ही नहीं है। कोई भी व्यक्ति दो हफ्ते के लिए किताब ले जा सकता है, पढ़ने के बाद उससे वापिस करना होता है। यह लाइबरेरी सातों दिन 2400 घंटे खुली रहती है। आस पढ़ोस के अभीभावक यह देखकर काफी खुश हैं तो उनके बच्चे किताब पढ़ने में जुटे हैं। खास कर उस समय जब स्कूलों ने भी ओनलाइन क्लासे शुरू कर दी है। वहीं चंडिगर में एक NGO चलाने वाले संदिप कुमार जी ने एक मीनी बैन में मोबाईल लाइबरेरी बनाई हैं। इसके माध्यम से गरीब बच्चों को पढ़ने के लिए मुप्त में बुख्सी दी जाती हैं। इसके साथ ही गुजरात के भावनकर की भी दो संस्ताओं के बारे में जानता हूँ जो बहतरीन कारे कर रही हैं। उन में से एक है विकास वर्तुल ट्रस्ट। ये संस्ता प्रतियोगी परिक्षाओं के तयारी करने वाले विद्यार्थों के लिए बहुत मददगार है। ये ट्रस्ट 1975 से काम कर रहा है। और ये 5000 पुस्तकों के साथ 140 से अधिक मेगेजिन उपलब्द कराता है। ऐसी एक संस्ता पुस्तक परभ है। ये इनोवेटिव प्रोजेक्ट है जो साहितिक पुस्तकों के साथ ही दूसरी किताबे निश्वल के उपलब्द कराते हैं। इस लाइबरेरी में अध्यात्मिक, आयुर्वेदिक उपचार और कई अन्य विश्वयों से संब्दित पुस्तके भी शामिल है। एदि आपको इस तरह की और प्रयासों के बारे में कुछ पता है, तो मेरा आग्रह है कि आप उसे सोशल मीडिया पर जरूर साजा करें। ये उधारण पुस्तक पढ़ने या पुस्तकाले खोलने तक ही सिमित नहीं है, बलकि यह उस नए भारत की भावना का भी प्रतीख है, जिसमें समाज के विकास के लिए हर क्षेत्र और हर तपके के लोग नए-ने और इनोवेटिव तरीके अपना रहे है। गीता में कहा गया है, नहीं ज्याने सरदूशम पवीत्र मिह विद्देते हैं, अर्थात ज्यान के समाण संसार में कुछ भी पवीत्र नहीं है। में ज्यान का प्रसार करने वाले, ऐसे नेक प्रयास करने वाले सभी महनुफवाओं का रदय से अभिनंदन करता हूँ। मेरे प्यारे देश्वासियों, कुछ ही दिनों बात सरदार बल्लभाई पटेल जी की जन्म जन्ती 31 अक्तूबर को हम सब राष्ट्री एक्ता दिवस के तौर पर मनाएंगे। की सारे तत्म मौझूद हो वैचारी गहराई, नईतिक साहस, राजनितिक मिलक्षनता, कृषिक छेत्र का गहरा ज्यान और राष्ट्री एक्ता के प्रती समर्पन भाव। क्या आप सरदार पटेर के बारे में एक बात जानते हैं जो उनके सेंस अब हुमर को दर्शाती हैं। जरा उस लोपुरुस की छबी की कलपना कीजिये, जो राजे रजवाणों से बात कर रहे थे, पुझ्य बापु के जन अंदोलन का प्रबंदर कर रहे थे, साथ ही अंग्रेजों से लड़ाई भी लड़ रहे थे, और इन सब के बीच भी उनका सेंस अब हुमर पूरे रंग अंस्ते पेट में बल पड़ जाते थे, ऐसा दिन में एक बार नहीं, कई कई बार होता था, इसमें हमारे लिए भी एक सीख है, परिस्थितियां कितने भी वीशम क्यों नहों, अपने सेंस अब हुमर को जिन्दा रखिये, यह हमें सहस्त तो रखेगा ही, हम अपनी समस्चा का समाधान भी निकाल पाएंगे, सरदार साब ने यही तो किया था, मेरे पहरे देशवाशियों, सरदार पटेल ने अपना पूरा जीवन देश की एक जूरता के लिए समर्पित कर दिया, उन्होंने भारतिये जनमानस को स्वतंतरता अंदोलन से जोड़ा, उन्होंना आज जीदिता में एक्ता के मंत्र को हर भारतिये का मन में जगा रहे थे, साथियों, आज हमें अपनी वाणी, अपने विहवार, अपने कर्म से हर पल, उन सब चीजों को आगे बढ़ाना है, जो हमें एक करे, जो देश के एक भाग में रहने वाले नागरी के मन में, दूसरे कौ जोने में रहने वाले नागरी के लिए सहस्ता और अपनत्व का भाव पैदा कर सके, हमारे पुर्वजों ने सद्यों से यह प्रयास निरंतर किये हैं, अब देखिए, केरल में जन्में पुझ्य आदि संकराचारी जी ने, भारत की चारों दिशाओं में चार महत्वपुर् अपना की, उत्तर में बद्रिकाश्रम, पूर्व में पूरी, दक्षिन में स्रिंगेरी और पश्ची में द्वारिका, उन्होंने स्री नगर की यात्रा भी की, यही काराण है कि वहाँ एक संकराचारी हील है, तिर्थाटन अपने आप में भारत को एक सुत्र में पिरोता है जोतिर लिंगो और शक्ति पिठों की स्रंकला भारत को एक सुत्र में बांगती है, त्रिपूरा से लेकर गुजरात तक, जम्मु कश्मीर से लेकर तमिल नाडु तक, स्थापित हमारी आस्था के केंद्र हमें एक करते हैं बक्ति आंदोलन पूरे भारत में एक बड़ा जन आंदोलन बन गया, जिसने हमें बक्ति के माध्यम से एक जूट किया, हमारे नित्ति जीवन में भी ये बाते कैसे गुल गई है, जिसमें एकता की ताकत है प्रतेक अनुस्थान से पहले विभिन नदियों का आवान किया जाता है, इसमें सुदूर उत्तर में स्थित सिंदु नदी से लेकर दक्षिन भारत की जीवन दाइनी कावरी नदी तक शामिल है, अक्षर हमारे हां लोग कहते हैं, स्नान करते समय, पवित्र भाव से एकता क मंत्र ही बोलते हैं, गंगे चय, यमुने चय, गोदावरी, सरस्वती, नर्वदे सिंदु कावरी, जलेस मिन, सन्निधी गुरू, इसी प्रकार सिंगों के पविस्तर सरों में नांदेर साब और पटना साब गुरिद्वारे सामील है, हमारे सिंग गुरू ने भी अपने जी हम सभी को समिधान के माध्यम से एक जूट किया, साथियो, यूनिटी इस पावर, यूनिटी इस ट्रेंथ, यूनिटी इस प्रोग्रेस, यूनिटी इस एमपाउरमेट, यूनिटेड वी विल स्केल न्यू हाइट्स, वैसे ऐसी ताकते भी मौजूद रही हैं, जो निरंतर हमारे मन में संदह का बीजबोने की कोशिश करते रहते हैं, देश को बाटने का प्रयास करते हैं, देश ने भी हर बार इन बद इरादों का मूह तोड जवाब दिया है, हमें निरंतर अपनी क्रेटिविटी से, प्रेम से, हर पल प्रयास पूरवक्र, अपने छोटे से उपसुरत रंगों को सामने लाना है एकता के नए रंग भरने है और हर नागरिक को भरने है इस संदर में मैं आप सब से एक वेबसाइट देखने का आगरह करता हूँ एक भारत.gov.in इसमें नेशनल इंटिग्रेशन की हमारी मुहिम को आगे बढ़ाने के कई प्रयास दिखाई देंगे इसका एक दिल्चस्प कॉर्णर है आज का वाक्या इस सेक्षन में हम हर रोज एक वाक्य को अलग-अलग भासाओं में कैसे बोलते हैं या सिख सकते हैं आप इस वेबसाइट के लिए कॉंटिबूट भी करें जैसे हर राज्य और संस्कृति में अलग-अलग खानपान होता है यह वेंजन स्थानिय स्थर के खास इंग्रेडियन्स यानि अनाज और मसालों से बनाये जाते हैं क्या हमें लोकल फूर की रेसिपी को लोकल इंग्र इंग्रेडियन्स के नामों के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत वेबसाइट पर सैर कर सकते हैं यूनिटी और इम्मुनिटी को बढ़ाने के लिए इससे बहतर तरीका और क्या हो सकता है साथियों इस महिने की 31 तारीक को मुझे केवडिया में एतिहासिक स्टेची ओफिनिटी पर हो रहे कई कारेकमों में सामिल होने का आउसर मिलेगा आप लोग भी जुरूर जुडियेगा मेरे प्यारे देश वासियों 31 अक्तुबर को हम बालमी की जैनती भी मनाएंगे महर्ची वालमिकी के महान विचार करोणों लोगों को प्रेरित करते हैं शक्ति प्रदान करते हैं वे लाखों, करोणों, गरीबों और दलीतों के लिए बहुत बड़ी उम्मीद है उनके भीतर आशा और विश्वास का संचार करते हैं। वो कहते हैं किसी भी मनुष्य की इच्छा शक्ती अगर उसके साथ हो तो वह कोई भी काम बड़ी आसानी से कर सकता है। यह इच्छा शक्ती ही हैं जो कई युवाओं को असाधन कार करने की ताकत देती हैं। महर्सी वालमिकी ने सकारात्मक सोच पर बल दिया। उनके लिए सेवा और मानुए गरिमा का स्थान सर्वो परी है। महर्सी वालमिकी के आचार, विचार और आदर्श आज न्यू इंडिया के हमारे संकल्प के लिए प्रिणा भी है और दिशा निर्देश भी है। हम महर्सी वालमिकी के प्रती सदेव कुर्तग्य रहेंगे कि उन्होंने आने वाली पीडियों के मारदर्शन के लिए रामायन जैसे महा ग्रंत की रचना की। 31 अक्तुबर को भारत के पूर्व प्रधान मंत्री श्रीमते इंद्रा गांदी जी को हमने खो दिया। मैं आदर पूर्वक उनको सरद्धांजली देता हूँ। मेरे पहरे देश स्वासियों, आज कश्मीर का पुल्वामा पूरे देश को पढ़ाने में महत्पपुन भूमी का निभा रहा है। आज देश भर में बच्चे अपना हुंबर करते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो कहीं न कहीं इसके पीछे पुल्वामा के लोगों की कड़ी म महनत भी है। कश्मीर घाटी पुरे देश की करीब करीब 90 प्रतिशत पैंसिल स्लेट लकडी की पट्टी की मांग को पुरा करती हैं, और उसमें बहुत बड़ी हिस्सेदारी पुल्वामा की है। एक समय में हम लोग विदेशों से पैंसिल के लिए लकडी बंगाते थे, ल आस्ताओं में पुल्वामा के ये पैंसिल स्लेट्स स्लेट्स के बीच के गैप्स को कम कर रहे हैं। गाटी की चिनार की लकडी में हाई मोश्चूर कंटेंट और सौपनेस होती हैं, जो पैंसिल के निर्मार के लिए उसे सब से सुटेबल बनाती हैं। पुल्वामा में पुल्वामा की अपनी ये पहचान तब स्थापित हुई हैं, जब यहां के लोगों ने कुछ नया करने की खानी, काम को लेकर रिस्क उठाया और खुद को उसके प्रती समर्पित कर दिया। ऐसे ही करमट लोगों में से एक है मंजूर एहमद अलाई। पहले मंजूर भाई लकडी काटने वाले एक सामाने मद्दूर थे। मंजूर भाई कुछ नया करना चाहते थे ताकि उनके आने वाली पीडियां गरीबी में न जिये। उन्होंने अपनी पुस्तेनी जमीन लिए थे तब ही मंजूर भाई को कहीं से पता चला कि पैंसिल निर्माण में पॉपलर वूड यानी चिनार की लकडी का उपयोग शुरू किया गया है। ये जनकरी मिलने के बाद मंजूर भाई ने अपनी उद्यमिता का परिचे देते हुए कुछ फेमस पैंसिल मैनुफेक्चरिंग यूनिट्स को पॉपलर वुडन बॉक्स की आपूरती शुरू की। मंजूर जी को ये बहुत फायदेमन लगा और उनकी आमर ने भी अच्छी खासी बढ़ने लगी। मंजूर भाई समेट पुल्वामा के महनतकस भाई बहनों को और उनके परिवार वानों को उनकी प्रसंसा करता हूँ। आप सब देश के यंग मैंड्स को सिक्षित करने के लिए अपना बहुमुली योगदान दे रहे हैं। मेरे पैरे देश्वासियों, लोगडाउन के दौरान टेक्नोलोजी बेज सर्विस डिलिवरी के कई प्रयोग हमारे देश में हुए है। और अब ऐसा नहीं रहा कि बहुत बड़ी टेक्नोलोजी और लोजिस्टिक कंपनियां ही यह कर सकती है। जारखन में ये काम महिलाओं के सेल्फेल्फ ग्रूप ने करके दिखाया है। इन महिलाओं ने किसानों के खेतों से सबजियां और फल लिये और सीधे घरों तक पहुँचाए। इन महिलाओं ने आजीवी का फार्म फेश नाम से एक एप बनवाया जिसके जरिये लोग आसाने से सबजियां मंगा सकते थे। इस पूरे प्रयास से किसानों को अपनी सबजियां और फलों के अच्छे दाम मिले और लोगों को भी फ्रेश सबजियां मिलती रही। वहाँ आजीवी का फार्म फ्रेश एप का एडिया बहुत पॉपिलर हो रहा है। लोग डाउन में इनोंने पचास लाख रुपिये से भी जादा के फल सबजियां लोगों तक पहुँचाई है। साथ क्यों एगरिकल्चर सेक्टर में नई संभावनाय बनता देख हमारे युवा भी काफी संख्या में इस से जुड़ने लगे हैं। मद्यप्रदेश के बढ़वानी में अतूल पाटिदार अपने क्षेत्र के 4000 किसानों को डिजिटल रूप से जोड़ चुके हैं। ये किसान अतूल पाटिदार के e-platform फार्म कार्ट के जरिये खेती के सामान जैसे खाथ, बीज, पेस्टिसाइड, फंगिसाइड, आदी की होम डिलेवरी पा रहे हैं। यानि किसानों को घर तक उनकी जरुवत की चीजे मिल रही हैं। इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आदूनिक क्रशी उपकरोनों भी किराये पर मिल जाते हैं। लॉकडाउन के समय भी इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिये किसानों को हजारों पैकेट डिलिवरी किये गए, जिसमें कपास और सब्जियों के बीज भी थे। अतुल जी और उनकी टीम किसानों को तक्नीकी रूप से जागरूप कर रही हैं। ऑनलाइन पैमेंट और खरीदारी सिखा रही हैं। शाथियों इन दिनों महराश्ण के एक घटना पर मेरा ध्यान गया। वहाँ एक फार्मर प्रोडूशर कमपनी ने मक्के की खेती करने वाले किसानों से मक्का खरीदा। कमपनी ने किसानों के इस बार मुल्ल के अतिरिक्त बॉनस भी दिया। किसानों को भी एक सुख़द आश्यरी हुआ। जब उस कमपनी से पूछा तो उन्होंने कहा कि भारत सरकार ने जो नए कृशिक कानून बनाये हैं। अब उसके तहट किसान भारत में कहीं पर भी फसल बेज पा रहे हैं। और उन्हें अच्छे दाम मिल रहे हैं। इसलिए उन्होंने सोचा कि इस एक्स्ट्रा प्रोफिट को किसानों के साथ भी बाटना चाहिए। उस पर उनका भी हक है और उन्होंने किसानों को बोनस दिया है। साथियों बोनस अभी भले ही छोटा हो लेकिन ये शुरुआत बहुत बड़ी है। इससे हमें पता चलता है कि नए कुरुशी कानून से जमिनी स्तर पर किस तरह के बड़ला किसानों के पक्षमे आने की संभावनाएं भरी पड़ी है। मेरे पहरे देशवासियों, आज मन की बात में देशवासियों की असाधार उपलब्दियां। हमारे देश, हमारी संस्कृति के अलग-अलग आयामों पर आप सबसे बात करने का आउसर मिला। हमारा देश प्रतिभावान लोगों से भरा हुआ है। अगर आप भी ऐसे लोगों को जानते हो, तो उनके बारे में बात कीजिए, लिखिए और उनकी सफ़लताओं को शेर कीजिए। आने वाले त्योहारों की आपको और आपके पुरे परिवार को बहुत-बहुत बधाई। लेकिन एक बात याद रखिए, और त्योहारों में जरा विशेश रुप से याद रखिए, मास्क पहनना है, हाथ साबुन से धोते रहना है, दो गज की दूरी बनाए रखनी है, साथियों अगले मैने फिर आपसे मन की बात होगी, बहुत-बहुत धन्यवाद।